भागलपुर में चोरों के हौसले इतने बुलंद हो गए हैं कि अब जज की पत्नी भी सुरक्षित नहीं है, आम नागरिक भी सुरक्षित नहीं है। मैं ये बातें इसलिए कह रहा हूं कि जो चीजें अखबारों के पन्ने में आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रही है कि भागलपुर में एक ऐसा गिरोह सक्रिय हो गया है जो महिलाओं को टारगेट करता है, वैसी महिलाओं को टारगेट करता है जो हाथों में, जो अपने गले में सोने की चैन पहने हुए होती है। जी हाँ, सही सुन रहे हैं आप। आप देखिए किस तरीके से 17 तारीख को, 17 अगस्त के सुबह में जज की पत्नी के साथ इसाक चक में चोरों ने उनके गले से चैन छीन ली। एक और घटना देखिए, बरारी के हैं, उनके साथ भी सेम ऐसी घटनाएं हुई है। नीचे एक और घटना आपको दिख रही होंगी कि नौगछिया की एक महिला के साथ वैसी घटनाएं हुई है। अब एक और घटने से मैं आपको अवगत करवाता हूं जो ठीक आज से 24, अभी से 24 घंटे पहले हुई है। हमारे साथ तस्वीरों में आप दिखाइए कि बैठी हुई एक शख्स है और उनके साथ उनकी पत्नी, जो कि धोरैया प्रखंड, जो कि बांका जिले का एक प्रखंड है, वहां के पंचायत, ग्राम पंचायत मकैता बबूरा की मुखिया हैं तमन्ना परवीन जी। उनके साथ भी चोरों ने ऐसी घटना को कल अंजाम दिया। ये कल अपने पति के साथ मार्केट गई हुई थी, उधर से वापसी के क्रम में तिलका मांझी से जैसे ही आगे बढ़ती हैं तो रानी तालाब और जीरो माइल के बीच में से उसके पीछे से उसका चोर पीछा करते हैं और जैसे ही चोर उसके नजदीक आते हैं उनके गले में सोने का चैन देखते हैं कि महिला के गले में सोने का चैन है। वो उसके सोने के चैन में झपट्टा मारते हैं और इतनी तेजी तेजी से खींचते हैं कि वो चैन टूट जाता है और चोर उसको लेकर फरार हो जाते हैं। ये भागलपुर की घटनाएं हैं कि भागलपुर में चलते रोड पर आप देखिए कि चोरों के हौसले कितने बुलंद हैं। आप देखिए कि चोरों के मन कितने बढ़े हुए हैं। अगर किसी महिला के गले में सोने का चैन दिख जाए, अगर किसी स्त्री के गले में सोने के आभूषण दिख जाए तो वो फिर आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। एक ऐसा गिरोह भागलपुर में सक्रिय है जो हर पूरे भागलपुर के हर एक कोने में ऐसी घटना को सरेआम कर रहे हैं। जो चीजें मैं बता रहा हूं ये चीजें पुलिस के केस में दर्ज है, पुलिस की डायरी में दर्ज है, पुलिस इन चीजों तक पुलिस की जानकारी पहुंच चुकी है। बाकी बहुत सारे ऐसे मामले भी भागलपुर में हुए होंगे जिन जो जिन्होंने पुलिस में जाकर रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई होगी। आइए तमन्ना परवीन जी से मिलती हैं, मुखिया जी से मिलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कल उनके साथ क्या कुछ हुआ, कल चोरों ने उनके साथ क्या कुछ किया और चैन जो उनका छीना, क्या कुछ उसका रिजल्ट निकला, क्या पुलिस प्रशासन ने कोई कार्रवाई की, सारी चीजें इनसे मिलकर। आइए, तमन्ना परवीन जी हैं, बांका जिले के धोरैया प्रखंड की मकैता बबूरा पंचायत की वर्तमान में मुखिया भी हैं और कल ये अपने पति के साथ मार्केट जा रही थी बाइक से और उधर से लौटने के क्रम में चोरों ने इनका पीछा किया, इनके गले में जो सोने का चैन था उन्होंने खींच लिया। सही बोल रहा हूं मैं?
हाँ जी, सही बोल रहे हैं। यहाँ का ये केस भी दर्ज कराए हैं सबौर और जीरो माइल थाना में, लेकिन कुछ भी कार्रवाई नहीं हुई है।
क्या घटना जरा सा बताइएगा, कहाँ से आ रहे थे, कैसे?
कल मार्केट गई हुई थी दो बजे करीब और पौने पाँच बजे के करीब जीरो माइल से रानी तालाब के आसपास में चोरों ने बाइक से आके मेरी चैन छीन ली।
बहुत ज़बरदस्त छीनी।
हम्म।
मैं गिर भी सकती थी, लेकिन अपनी जान किसी तरह से बचा के मैं अपने घर वापस आई। उनका पीछा भी की, इंजीनियर कॉलेज से वो भाग चुके।
लेकिन नहीं पकड़ा, नहीं पीछा कर पाए।
नहीं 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 कर पाए हम।
उसके बाद आपने क्या किया? पुलिस में जाके कंप्लेन करवाई?
हाँ हाँ पुलिस में मैं कंप्लेन कराई हूँ सबौर थाना में और ज़ीरो माइल थाना में, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
कोई कार्रवाई नहीं हुई। आपको चैन भी वापसी नहीं मिली, ना तो चोर ही पकड़ा है।
कोई नहीं। नहीं, चोर भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं हुआ है।
अभी तक कोई रिजल्ट नहीं निकला।
कोई रिजल्ट नहीं, चौबीस घंटा हो चुका है।
अच्छा, चोरों को मतलब आप चोरों कैसे वेशभूषा में थे, आपको देखकर अंदर
हाँ, वो गमछा बांधे हुए थे लाल कलर के।
बाइक से सवार थे?
हाँ, बाइक से सवार थे, दो थे, एक थे वाइट कलर का रुमाल बांधे हुए थे और पीछे वाले जो छीने हैं मेरा चैन।
हाँ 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 हाँ, वो बाइक चला रहे थे।
हाँ, बाइक चला रहे हाँ, बहुत स्पीड से मेरा चैन चैन छीन करके बहुत स्पीड तेज़ी गति से रे ये इंजीनियर कॉलेज तक वो आए, उनका पीछा भी की, लेकिन हाँ।
बाइक भी काफ़ी स्पीड चला रहे होंगे। हाँ, फिर वो आपकी आंखों से ओझल हो गए। चलिए देखिए, इसलिए मैं इन सारी चीज़ें इनसे पूछ रहा हूँ कि आप भी सतर्क रहें कि गमछा बांधे हुए कोई दो लोग रहेंगे, तीन लोग रहेंगे, तेज गति से बाइक चलाएंगे, अगर आप के पीछे महिला बैठी है, उसके गले में चैन है, तो वहाँ पर आप अवेयर रहिएगा, सतर्क रहिएगा। आइए इंतसार साहब जो कि इनके पति हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि कल क्या कुछ हुआ था, जरा सा बता दें हमें।
कल हम लोग दोनों दो बजे मार्केट गए थे। मार्केटिंग कर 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 के साढ़े चार बजे वहाँ से निकले, पौने पाँच बजे के आसपास जो है ज़ीरो माइल और रानी तालाब के बीच में एक बाइक सवार बाइक सवार पीछे से आया। इनका चैन पे हाथ दिया, पूरे ज़ोर से खींचा, हमारा बाइक गड़खड़ाया। हम देखे कि क्या हो गया, तब तक मैं ये चिल्लाई कि चैन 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 लेके जा रहा आगे। तो उसके हाथ में भी हम चैन देखे, हम भी गाड़ी स्पीड किए, लेकिन उसके स्पीड के सामने में हमारा हम उतना स्पीड जो है नहीं चला सके।
बिल्कुल
उसके बाद हल्ला भी किए, लेकिन लोग उतना देर में समझता, उतना देर में तो वो निकलते बन गया। और इसी तरीके से हम फिर घर आए यहाँ, फिर यहाँ से फिर ज़ीरो माइल थाना रिपोर्ट कराने के लिए गए और ज़ीरो माइल थाना में रिपोर्ट करवाए।
रिपोर्ट दर्ज करवाए,
सबौर थाना में रिपोर्ट, सबौर थाना में हम एक इन्फॉर्मेशन दिए हैं कि ऐसा ऐसा हो गया है, इनफॉर्मली खाली मोबाइल से।
इंफॉर्मेशन दिए दे हाँ, अच्छा अच्छा, आप बोल रहे थे कि कि सीसीटीवी फुटेज में चोरों की तस्वीर आई है।
हाँ और एफ I R करवाए हम। हाँ सी सी हाँ सी सी टी वी कैमरा हम आज सवेरे से दो तीन दुकान में गए तो एक दुकान है अर्जुन शर्मा नाम करका, उसमें जो है ना हम सी सी टी वी कैमरा में उसको पहचाने, लेकिन स्पीड ही उसका इतना था कि नहीं तो बाइक का नंबर आ रहा था समझ में, न उसका चेहरा आ रहा था।
हाँ, का नंबर
लाल पगड़ी गमछा बांधे हुआ था, वही नज़र आ रहा था। हाँ।
मतलब चोरों ने खुलेआम भागलपुर की पुलिस को चुनौती दे डाली है कि हम इसी तरीके से बीच सड़क पर अपराध करते जाएंगे, लोगों के चैन लूटते जाएंगे, लोगों के मोबाइल छीनते जाएंगे। है आप में हिम्मत तो हमें पकड़ कर दिखाइए, क्योंकि ये सारी घटनाएं इसी बात को दर्शा रही हैं कि लगातार तीन से चार दिन के अंदर इतनी सारी घटनाएं हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक पुलिस प्रशासन चोरों तक नहीं पहुंच पाई है। अभी तक पुलिस प्रशासन चोरों को गिरफ्त में नहीं ले पाई है। और जैसे इनके साथ कल घटनाएं घटी, हो सकता है आने वाले दिनों में या आज भी कहीं घटना घटी होगी, आज भी किसी महिला की सोने की चैन छीनती छीनी गई होगी, क्योंकि वो चोर जो गिरोह है एक तरीके का, अखबार में जो खबर छपा है, जो पुलिस तक रिपोर्ट पहुंच रही है कि सारे मामले में यही दिख रहा है कि महिला के साथ छिनतई, महिला के साथ गले से उनकी चैन छिनतई, वो सारी चीजें एक तरह की घटना है। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि कोई गिरोह जो है वो सक्रिय गिरोह है, ऐसा लग रहा है।
एकदम बिल्कुल सक्रिय गिरोह है। हम प्रशासन से यही उम्मीद करते हैं कि इस गिरोह पे जल्द से जल्द काबू पाया जाए कि आगे आइंदा किसी के साथ ऐसा दुर्घटना न हो।
बिल्कुल, जिस तरीके से जैसा कि ये बता रहे हैं कि इतनी तेज गति से वो गिरोह के लोग, वो चोर जो हैं बाइक चलाते हैं, इतनी तेज गति से आते हैं, झपट्टा मारते हैं कि अगर हो सकता है कोई महिला पीछे बैठी हो, वो अवेयर ना हो, अलर्ट ना हो, तो वो गिर सकती है। गिरने के बाद चोट तो लगेगी ही लगेगी, पीछे से आने वाली गाड़ियां से भी उनका, उनको रौंदा जा सकता है। ऐसी भी घटना होने की चांसेस रहती हैं। अगर भागलपुर पुलिस एक्टिव रही, बिहार पुलिस एक्टिव रही, तो ये सारे चोरों को पकड़ना बहुत मुश्किल नहीं है, बिल्कुल बहुत ही आसान है। अगर प्रशासन ने अपना काम सही से कर दिया, ईमानदारी से कर दिया, तो ऐसी घटनाओं पर भागलपुर में रोक लगाई जा सकती है। वरना ऐसे चोर जो हैं, ऐसे गिरोह जो हैं, भागलपुर के ऊपर एक काला धब्बा लगा रहे हैं। रेशमी शहर के नाम से जाने जा वाला, जाने जाना वाला यह खूबसूरत सा भागलपुर पर अगर चोरों के इस तरीके से काबू हो जाएगा, कब्जा हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं भागलपुर के लिए शर्म की बात है, क्योंकि भागलपुर का एक गौरवशाली इतिहास रहा है। गंगा नदी के किनारे ये खेलता हुआ एक शहर है, विक्रमशिला यहाँ का इतिहास है, यहाँ का रेशमी कपड़ा, यहाँ का सिल्क सिटी, सब कुछ फेमस है। और अब देखिए कि रोज रोज अखबारों में ये छप रहा है कि भागलपुर में एक ऐसा गिरोह सक्रिय हो गया है जो महिलाओं के साथ इस तरीके की लूटपाट करता है, जो राह चलते लोगों के साथ इस तरीके की लूटपाट करता है। सिर्फ महिलाएं ही नहीं, कहीं कहीं तो ऐसी चीज़ें भी हो रही हैं कि आप बाइक पर जा रहे हैं, आपके हाथ में फ़ोन है, चोर आएंगे आपका फ़ोन खींचकर लेकर चले जाएंगे। तो भागलपुर पुलिस और बिहार पुलिस से हमारा भी हाथ जोड़कर यही निवेदन रहेगा कि महाशय इन लोगों के ऊपर लगाम लगाइए, चोरों के ऊपर लगाम लगाइए, और ऐसी घटनाएं जो हो रही हैं इस पर अगर रोक लगा दी जाए तो बहुत सी महिलाएं अपने चैन तो बचा ही पाएंगी। आने वाले दिनों में जो घटनाएं होने वाली, हो सकता है चैन के चक्कर में किसी का एक्सीडेंट हो जाए, उन सारी घटनाओं पर रोक लगाई जा सकती है। और भागलपुर पुलिस और बिहार पुलिस के कार्रवाई का हमें इंतजार रहेगा कि कब ऐसे लोगों के खिलाफ जो है कार्रवाई होती है, कब उनको गिरफ्त में लिया जाता है, कब ऐसी चीज़ों पर रोक लगाई जाती है। लोग यहाँ के भागलपुर की जनता यही चाहती होगी। चलिए, ये वीडियो कैसा लगा हमें हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और भागलपुर पुलिस को अब क्या करना चाहिए, ऐसे लोगों को कैसे रोकना चाहिए, इन पर क्या एक्शन लेना चाहिए, ये भी है अपने कमेंट में ज़रूर दर्ज करवाइएगा। आप देख रहे थे हमारे साथ Ujagar Media, मैं आपका दोस्त अबुल्लेश इरम। जय हिंद।